Hello students, so let's start today's lecture. आज के सेशन में अपन चालू कर रहे हैं money market and capital market in India. Money market and capital market in India, इसके बारे में कभी आपने सुना है? हाँ, क्या बेटा सुनाया है मैंने आपको, मैंने सुनाया था और उसको डिटेल में एक्सप्लेन किया था जब चैप्टर नंबर वन पढ़ रहे थे मैक्रो इकोनॉमिक्स, राइट? सो मैंने उस वक्त एक्सप्लेन किया था, लेकिन तब भी आज दोबारा कर देता हूं। आप हो, चलो Money Market ध्यान आएगा अभी, ध्यान से सुनना। Money Market ये तो सुना नहीं, फिश मार्केट सुना है, कपड़ा मार्केट सुना है, ज्वेलरी मार्केट, गोल्ड मार्केट सुना है, स्टॉक मार्केट सुना है, और कौन से मार्केट सुना है? टिम्बर मार्केट, भाजी मार्केट, वेजिटेबल मार्केट, और कौन से मार्केट सुना है? क्या शेयर मार्केट, और बोलो। तुमको एक भी याद नहीं आए कोई से भी मार्केट, सब बोल दिया इन्होंने, सब बोल दिया इन्होंने, है ना? सो, ये सब मार्केट में क्या करते हैं? डांस करते हैं? नहीं, क्या करते हैं? सेल करते हैं। एक सेकंड, एक सेकंड, क्या करते हैं इन सब मार्केट में? दो टाइप के लोग होते हैं इस मार्केट में। मार्केट बोला, ये जितने भी मार्केट थे सब में एक चीज कॉमन है, सब लोग में दो टाइप के लोग होते हैं। एक इंसान होता है, एक पर्सन होता है जो बेचता रहता है और दूसरा पर्सन होता है खरीदता रहता है। अब बताओ, आप सब लोग यहां बैठे हो, आपके आई बाबा कहाँ गए? कुछ किसी के गए होंगे वेजिटेबल मार्केट, तो वेजिटेबल मार्केट का जो भाजी मंडी वाला है वो बेच रहा है और आपके मॉम डैड खरीद रहे हैं। किराना स्टोर गए होंगे, किराना वाला उसको बेच रहा है। सो हर मार्केट में एक चीज तो कॉमन है, क्या है बताओ? बाइंग एंड सेलिंग। ठीक है, ठीक है। दूसरा, क्या वो नुकसान में बेच रहा है? जिस रेट में खरीदा है उससे ज्यादा रेट में बेच रहा है, नहीं तो क्या समाज सेवा करने के लिए वो आया था? नहीं। So buying at a huge quantity at a lower price and selling the same goods at a smaller quantity at a higher price. ये काम क्या है? मार्केट का ये काम चल रहा है। चलो सर, मार्केट में दो चीज समझ में आई। क्या क्या दो चीज समझ में आई? क्या क्या दो चीज समझ में आई? फिर से बोलना। बाइंग एंड सेलिंग होती है और डेफिनेटली प्रॉफिट के लिए बाइंग एंड सेलिंग चल रही है। चलो, लेकिन ये कौन सा मार्केट था? आपके जितने भी मार्केट के नाम लिए वो भी वहां भी मार्केट था, बाइंग एंड सेलिंग चल रहा है। इस मार्केट में buying and selling for profit लिख देता हूं, राइट?
चलो। चलो सर मान लेते हैं ये भी हो गया। सर आपने मार्केट की मतलब मीनिंग मैंने पढ़ा दी अभी। मार्केट की मीनिंग क्या हो गई? Buying and selling and for earning profit, buying at a huge quantity at a lower price and selling at a smaller quantity at a higher price. ये भी हो गया सर। सर लेकिन यहाँ लिखा हुआ है मनी, मतलब सर फिश मार्केट में क्या बेचा जा रहा है? फिश। और खरीदा क्या जा रहा है? फिश, राइट। बफेलो तो नहीं खरीदेंगे, काउ भी नहीं खरीदेंगे, वहाँ मिल्क भी नहीं खरीदेंगे। फिश मार्केट में जब फिश बिकेगी तो फिश ही खरीदेंगे, तभी तो उसको क्या बोला गया? Fish market. वेजिटेबल मार्केट के अंदर आपको कार, एरोप्लेन कुछ मिलता है क्या? नहीं। तो जब यहाँ मनी लिखा है तो Money Market में क्या होने वाला है? मनी को कुछ लोग खरीदने के लिए आ रहे हैं, कुछ लोग को खरीदना है, तो लोगों ने देखा अरे फिश मार्केट, अच्छा किसी एरिया में एक सैलून या कि किराना स्टोर कब वो ओपन करता है? जब देखता है यार इस एरिया में एक भी क्या नहीं है, सैलून नहीं है, ये किराना स्टोर नहीं है, इन चीजों की इस एरिया में डिमांड है। क्या देखा उसने? डिमांड देखा। तो तुरंत उसने क्या किया, बोला यार मैं एक किराना स्टोर यहाँ को ओपन करता हूँ, बहुत सेल करेंगे, बहुत प्रॉफिट कमाएँगे, बहुत यहाँ बायर है। जब लोगों ने देखा यार ये भी एक ऐसा मार्केट है कि बहुत लोगों को पैसा चाहिए और ये कब से देख रहे हैं, बहुत सालों से, जब पैसों का इजाद नहीं हुआ था ना तब से चल रहा है। एक कुछ लोग हुआ करते थे जिनको आप लोग ऐसे पहचानते हो। देखो अब बताओ कौन है ये? हाँ मैं नहीं बताऊँगा, नाम ही नहीं बताऊँगा। कितना पैसा चाहिए, क्या लेके आए हो? साहूकार। क्या लेके आए हो जो आप पैसे मेरे को मांग? तब वो बोलता है मेरी जमीन है, मेरे पास गोल्ड है, मेरे को कुछ पैसे दे दो। Do you all remember? So ये पैसों का लेना देना ये भी क्या था, एक मार्केट था। जब कुछ लोग क्या थे, पैसे भर के रखे हुए थे बहुत सारे, बोले किसको चाहिए, बोलो किसको चाहिए, और वो क्या चार्ज करते थे, ले जाते तो ब्याज, जिसको बोलते हैं इंटरेस्ट। तो क्या करा करते थे, सौ रुपए दिया, वो माँगता कितना था वापस, एक सौ बीस रुपए। तो बीस रुपए क्या हुआ उसका, प्रॉफिट मार्जिन हुआ।
सो बाइंग उसने कितने में किया था, अब मैं वो सब मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। सो इस मार्केट में भी क्या होने वाला है बताओ, buying and selling of money होने वाला है। क्या एक चीज क्लियर हो रही? मैं इतना घुमा फिरा के इतना ड्रामेटिक बता रहा हूं क्योंकि आपके सिस्टम को ना फिश मार्केट, वेजिटेबल मार्केट, किराना स्टोर, शेयर मार्केट, ये सब तो समझ में आता है। जब बोलता हूं ना Money Market, बोलते Money Market कोई पैसों को बेचता है? दिखाओ सर, दो पैसे दो, ये लो पैसे सर, कितने में कौन खरीद रहा है, कौन खरीद रहा है यहाँ पैसे, कोई खरीद रहा है क्या? कोई भी नहीं खरीद रहा है। कुछ भी बोल रहे हो, मैंने तो कभी किसी की किराना दुकान देखी ही नहीं, कोई दुकान भी देखा नहीं जहां पास पैसे कोई बेच रहा है। बेच रहा है, ध्यान से सोचो, वो कौन लोग बेच रहे हैं बताओ? बैंक। बैंक आपसे पैसे लेता है एट अ लोअर रेट, बोलता है तीन परसेंट दूंगा, रखना है हमारे बैंक में रख लो। कितने में खरीदा उसने पैसे? पैसे पहले उसने खरीदे। अरे किराना स्टोर वाला भी कहीं होलसेल से पहले कुछ गुड्स खरीद के लाता है ना, कि घर में मैन्युफैक्चर करके आपको देता है। खरीद के लाया उसने, बैंक वाले ने भी खरीदा। किससे खरीदा? आप जैसी जनता से खरीदा। कितने रेट ऑफ इंटरेस्ट में खरीदा? थ्री परसेंट। बोलता है लाओ आने दो पैसे, कितना दूंगा? तीन परसेंट दूंगा। जब कुछ लोग पैसे खरीदने गए, जब नॉर्मल पब्लिक पैसे खरीदने गई, पैसे चाहिए, कितना चाहिए? वो जैसे ही अमाउंट बताता, बोलता है दस परसेंट देना पड़ेगा। बाय कितने में किया था होलसेल में? At a lower price, now selling the same thing at a higher price. वो क्या कर रहे हैं? इसी को बोलते हैं Money Market, पैसों का खरीदना और बेचना। और आज की डेट में हर इकोनॉमी, एक यदि बैंक बैंकरप्ट हो जाए, एक बैंक से बैंकरप्ट हो जाए, पूरी इकोनॉमी हिल जाती है। उस इकोनॉमी से लोगों का भरोसा उठ जाता है। सभी बैंकिंग चैनल और बैंकिंग पार्टनर और जितने जितने सेक्टर है, सबसे लोगों का भरोसा उठ जाता है। इसीलिए यस बैंक को क्या किया गया था, ध्यान आ रहा है, बचाया गया था। आईसीआईसीआई बैंक को बचाया गया था। ऐसे बहुत सारे बैंक हैं। किसी भी बैंक में कुछ फ्रॉड या कुछ ऐसा लग रहा है कि ये डूबने वाला है या फ्रॉड हो गया है, उसको किसी ना किसी के साथ मर्ज कर देते हैं। ध्यान आ रहा है क्या करने के लिए? उसके कस्टमर का कॉन्फिडेंस और सब चीजें मेंटेन करने के लिए। चलो सबसे पहले एक, अब आपको एक चीज और बताता हूं और कंक्लूड कर देता हूं ये चैप्टर को, और ये चैप्टर होगा ऐसे खत्म। Money Market के अंदर ये किराना स्टोर है। ये क्या है? किराना स्टोर, मतलब रिटेल मार्केट है, छोटे मोटे पैसे का लेना देना होता है। It's a retail market. हर चीज का जब रिटेल मार्केट है तो उसका क्या होता है, एक होलसेल मार्केट भी होता है। उसका एक होलसेल मार्केट भी होता है। आखिरी बेंच, हाँ संभालो। सो होलसेल मार्केट को यहाँ क्या बोलते हैं? Capital market. क्या बोलते हैं? Capital market. समझ में आ रहा है? आप अपने लिए चेयर लेने जाते हो तो आप रिटेल मार्केट में जाते हो, क्योंकि आपको कितनी चेयर चाहिए? एक। जब लेकिन एक दिन आपको बहुत बड़ी ऑफिस डालनी होगी तब आप क्या करोगे? यार यार रिटेल मार्केट में बहुत महंगा पड़ता है, कहाँ है इसका होलसेल मार्केट? लेकिन वो कब लगा आपको बताओ? जब आपको कुछ बड़ी क्वांटिटी या बड़ा अमाउंट जब लगता है किसी को भी, चाहे वो इंडिविजुअल हो चाहे वो खुद बैंक हो, उन सबको क्या लगता है? एक Capital Market मतलब होलसेल मार्केट लगता है। अच्छा, हमारा अकाउंट कौन ओपन करता है? For example H D F C, I C I C I, S B I, bank of Baroda, ये सब लोग ओपन करते हैं हमारा अकाउंट। इनका भी बिजनेस है ना बच्चों, तो इनका अकाउंट कौन ओपन करता है? आरबीआई बोलता है तुम्हारा खाता हम अपने पास ओपन करेंगे। भारत सरकार का और स्टेट गवर्नमेंट का खाता कौन ओपन करता है? आरबीआई। बोलते बड़े बड़े खाता हम देख लेंगे, छोटे छोटे तुम देख लो। लाइक एक बड़ा फैक्ट्री आउटलेट है और उसके बाद उसने फ्रेंचाइजी देके रखी हुई है, लाइसेंस ले लो, बैंकिंग लाइसेंस। समझ में आ रहा है कुछ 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 चीजें। तो पैसों का बहुत बड़ा इस दुनिया में, इस दुनिया में बहुत बड़ा बाजार है World Bank, International Monetary Fund, IMF, ऐसे बड़े बड़े शब्द सुनते हो ना, ये क्या है? मतलब इतना बड़ा है कि इसके बिना कोई भी इकोनॉमी सस्टेन नहीं कर सकती। ये होना बहुत स्ट्रांग होना बहुत ज्यादा जरूरी है। तो अब जब मैं हर लेक्चर में बोला करता था कि पढ़ना है और समझना है इस दुनिया को, तो पढ़ो क्या? मैक्रो इकोनॉमिक्स पढ़ो। डिमांड सप्लाई तो नीचे जो चाय बेच रहा है उसको भी समझ में आ रहा है, तब तो वो चाय की दुकान डाल पाया है। बात बराबर है। उसको Money Market Capital Market के बारे में नहीं पता। अभी वो बोलेगा पैसे कहाँ से लेने हैं, पैसे कैसे देने हैं, कितने रेट में लेने हैं, ऐसी ही बात करेगा वो, क्योंकि उसको इसके बारे में नॉलेज नहीं है। अच्छा, आपका मोबाइल खराब होता है, घर में रिपेयर कर लेते हो? नहीं। लैपटॉप खराब होता है, रिपेयर कर लेते हो? क्यों नहीं कर पाते हो? क्योंकि आपको क्या नहीं है? नॉलेज। और जब इसी तरह डॉक्टर के साथ होता है, आपको नॉलेज नहीं है, आपका जब रिपेयरिंग की बारी आती है तो आप खुद की रिपेयरिंग कर ले कर पाते हो क्या? और खुद कभी-कभी करने जाते हो तो गड़बड़ हो जाती है खुद की रिपेयरिंग। समझ में आ रहा? तो जब जिस चीज का नॉलेज नहीं होता है तो तब आप क्या करते हो? सुनना बहुत इंपॉर्टेंट है, चैप्टर नहीं, इकोनॉमिक्स नहीं, आपको हर एक डिफिकल्ट नॉलेज के पीछे क्यों भागना चाहिए? अब देखो आप क्या करते हो, मोबाइल जब खराब हो जाता है चालू नहीं होता है, वो अंदर ले जाता है, बोलता है कितना लगेगा, बोलता है तीन हजार। आप देखते हो साला तीन सेकंड लेने वाला है, अब मांग कितना रहा है आपसे, तीन हजार। वो अंदर जाता है, कुछ तो खोलता है, ऐसे ऐसे करता है, कुछ लगाता है, लेके आ देता है, बोलता है दो तीन हजार बराबर। लैपटॉप में बोलता है सर पच्चीस हजार, तुम, तुम आपका साठ हजार का लैपटॉप है, कम से कम इसमें सर पच्चीस हजार का मदरबोर्ड के अंदर का ये वाला चिप जो है खराब हो गया। आपको कुछ समझता है? बोलता है पच्चीस हजार लगेगा। वो प्रोजेक्टर मेरा खराब हुआ, क्या बोलता है, इसका फिलामेंट का फिल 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 उड़ गया है। बोलता कितना मांगा मालूम है? मैंने कहा अस्सी हजार का प्रोजेक्टर है। बोलता सत्ताईस हजार रुपए, एग्जैक्ट अमाउंट बोल रहा हूँ। बोलता सत्ताईस हजार रुपए लगेगा। मैंने कहा एक बार रुक रुक जा, बहुत चला लिया, इसको साइड कर। समझ में कुछ समझ में आ रहा है क्या? क्यों नहीं आ रहा है? क्योंकि आपके पास क्या नहीं है, उसका नॉलेज नहीं है। और आप रेडी हो जाते हो तुरंत जिस चीज का नॉलेज नहीं रहता उसके लिए पेमेंट करने के लिए। क्या इसके बारे में किसी को पता है? आज तक आपको ही पता? अंदर की बातें सुनते जाना कितनी बढ़िया बढ़िया है, इसके बारे में आपको पता नहीं है। जब किसी को पैसे खरीदने होंगे, कहाँ से खरीदने हैं, कितने खरीदने हैं। अब आप टुच्ची टुच्ची के नहीं, टू व्हीलर खरीदना है उसके लिए पैसे, कार खरीदना नहीं, बड़ी बड़ी जब इंडस्ट्री पड़ती है, मशीन्स खरीदनी रहती हैं, जब कुछ बड़ा इन्वेस्टमेंट होता है तो क्या बैंक के पास जाओगे? अरे ये बैंक के पास भी उतनी हिम्मत नहीं रहती है। तुम ना एक काम करना, दस लाख रुपए मांगने चले जाना एक दिन, वो बैंक मैनेजर आपको केबिन में बुलाएगा, बैठाएगा, पानी पिलाएगा, चाय पिलाएगा, बाद में फिर से पूछेगा सर चाय तो पी लिया, जूस भी पी लो। वो क्या करता है मालूम है? वो दस लाख रुपए इकट्ठा बैठ करते बैठता है। ये बात मालूम है आपको? वो यहां भागेगा, एम्प्लॉय को यहां भेजेगा, वो ब्रांच में भेजेगा, बगल वाली बैंक में भेजेगा, बोलेगा पैसे लेके आओ। सब पीछे पीछे थोड़ा और कैसे चल रहा है, घर में कैसे चल रहा है, तो एक नया प्रोडक्ट आया, कुछ भी करके टाइम पास करता रहता है। क्यों कर रहा है वो? और फिर आपको बोलेगा सर नेक्स्ट टाइम पासून तुम्हाला लागेल ना, दोन दिवस आधी कळवा मला। क्यों दो दिन पहले क्यों? वो पहले से पैसे अरेंज करके रखे। समझ में आ रही है बातें? किसी के पास भी आइडल फंड पड़ा हुआ नहीं है, वो कहीं ना कहीं क्या करता है, उसको यूज कर लेता है। यदि आप बड़े हो जाओ और आपके पास फॉर एग्जांपल बोले कि लिमिटेड एक लाख रुपए, सबसे पहले आप क्या करोगे अभी इस एज में? इसको कहीं इन्वेस्ट कर देते हैं, एक लाख का सात दिनों के अंदर डबल हो जाएगा। तो बैंक भी आइडल बैंक के लॉकर में रख के पैसे क्या करती है, वेस्ट नहीं करती है, वो क्या करेगी? इसलिए सबको आज की डेट में डिजिटल मनी चाहिए, वो तुरंत क्या कर सकती है, इन्वेस्ट। क्योंकि बैंक का बैंक कहां है, आरबीआई। यदि उसको पैसों को चैनल में लाना है, आपका पैसा, समझना बहुत इंपॉर्टेंट है, चैप्टर चालू भी नहीं कर रहा हूं, आपका पैसा आपके घर में रखा है कैश, कमाएगा क्या वो कैश? इंटरेस्ट लाएगा? इन्वेस्टमेंट कर पाएगा? उसको कहाँ लाना पड़ेगा पहले? डिजिटल प्लेटफॉर्म में लाना पड़ेगा। डिजिटल मतलब उस पैसे को पहले बैंक में जाकर डिपॉजिट करोगे, फिर आपके अकाउंट में दिखेगा। अब वहाँ से आप क्या कर सकते हो, शेयर में, एफडी में, कुछ भी करना है तो मतलब इतनी इंपॉर्टेंस समझो, वो कागज का टुकड़ा की कोई वैल्यू ही नहीं है इन्वेस्टमेंट के नाम पे, वो अपने आप में बढ़ेगा नहीं, कम जरूर हो जाएगा, क्योंकि जैसे जैसे इन्फ्लेशन बढ़ रहा है। अब आगे सुनो, इसी तरह बैंक में ना जब आप पैसे मांगने जाते हो ना दस लाख, वो बोलता नहीं है। क्यों बताओ अभी? क्योंकि जब बैंक का भी बिजनेस कैसा है, उसके घर में पैसे पड़े हैं, क्या वो पैसे कमा पाएगा? नहीं। उसको क्या करना पड़ेगा? या तो किसी को देना पड़ेगा तो जो उसको इंटरेस्ट दे, या तो पब्लिक को देगा, या फिर अपने बैंक में जाके डिपॉजिट करेगा। और उसका बैंक कौन है? बहुत बेसिक बेसिक फंडामेंटल समझा रहा हूं, समझ में आ रही है चीजें, आ रहा है मजा? तो समझ रहे हो चीजें कैसे चल रही है दुनिया? ये पूरा Money Market Capital Market दुनिया ही अलग है। Money Market के एक सेगमेंट के अंदर एक छोटे से प्रोडक्ट को नाम बोला जाता है ये बैंक। अब और आपकी नींद खोल देता हूं, क्या बोला मैंने? Money Market and Capital Market में बैंक का एक परसेंट का रोल है। कितने परसेंट का? सर अभी 99% क्या है? आपको जितनी चीजें पता थी वो उसके ऊपर मैंने एग्जाम्पल दिया है। वो कौ-, कौन था? Bank. So many things in the Money Market and Capital Market. सोचो आज तक आपको बैंक में जहां जाके पैसे डिपॉजिट करते थे उसके बारे में नहीं पता है, बाकियों के बारे में कैसे पता चलेगा? आप समझ में आ रहा है? आया मजा? चले आगे। हाँ, so this is Money Market and Capital Market. Money Market क्या है आपका? होलसेल मार्केट है, जहां पास लॉन्ग टर्म फंड मिलते हैं। लॉन्ग टर्म फंड मतलब जिनको 10 साल, 5 साल, 20 साल, 50 साल के लिए पैसे चाहिए रहते हैं ना, उनको यहाँ मिलते हैं। जिनको 1 महीना, 5 महीना, 1 साल, 6 महीना, वो कहाँ मिलता है? शॉर्ट टर्म, मतलब Money Market के अंदर मिलता है। अब आई, अब आई बात समझ में आ रही है? ठीक है। सो इतनी देर में हमने समझा सिर्फ चैप्टर का नाम, और इस तरह होता है हमारा चैप्टर कंप्लीट। बस अंदर क्या है, अब इसी के बारे में थोड़ा इधर उधर सा इर्द गिर्द घुमा के आपको कंटेंट दिया गया है। अब आप चैप्टर पढ़ सकते हो। मजाक कर रहा हूं पगलो।
मेरी सारी बातें नहीं मान लिया करो, जो अच्छी लगे ना मेरी बातें तो मत माना करो। <laughs> चलो सो स्टार्ट करते हैं। अभी आपको ये समझ में आ गया कि Money Market Capital Market क्या है। तो फाइनेंस, फाइनेंस मतलब पैसों का मैनेजमेंट। बताया मैंने, कब बताया मैंने? प्रीवियस चैप्टर का नाम क्या था? Public finance in India. तो वहाँ फाइनेंस, यहाँ फाइनेंस, दोनों फाइनेंस एक है। ये राहुल, दूसरा राहुल, दोनों अलग-अलग होते हैं, लेकिन यहाँ का फाइनेंस एक ही है। फाइनेंस मतलब क्या होता है? Management of money. And management क्यों करना पड़ता है? बहुत अच्छे से कूट कूट के भर दूँगा आपके यहाँ पूरे सिस्टम में। बताओ मैनेजमेंट क्यों करना पड़ता है मनी का? Because sources of income and the money is limited and expenditure is unlimited. So finance of any economy is the backbone of the economy. तो फाइनेंस यदि जैसे किसका फाइनेंस हिल गया, पाकिस्तान का फाइनेंस हिल गया, श्रीलंका का फाइनेंस हिल गया, बताओ कैसे कैसे वो हिल चुके हैं। समझ में आ रहा है? भावना समझ में आ रही है? उनका ना सिर्फ एक ही चीज हिला है, फाइनेंस। समझ रहे हो मेरी भावनाओं को? और क्या हिल गया बताओ? सब कुछ हिल गया, सब कुछ खत्म हो जाता है आधी रात को यदि किसी कंट्री का, किसी के इकोनॉमी का क्या हिल जाए। हिलना मतलब क्या बोलना चाह रहा हूँ मैं? मतलब मिसमैनेजमेंट हो गया है। क्या हो गया है? मैनेज उन्होंने ठीक से नहीं किया। उनके पास एक्सपेंडिचर बहुत ज्यादा है, रेवेन्यू और इनकम कितना है, मनी कितना है, बहुत कम है। So finance is the backbone of the economy. Finance basically refers to a management of money. It includes funds needed by, अब देखो किसको किसके फंड्स को इंक्लूड करता है। इंडिविजुअल मतलब आप जैसे, मेरे सब जैसे लोगों के बारे में कर रहा है, आप लोग को लगा पैसा उनके बारे में। दूसरा बिजनेस हाउसेस, जो नीचे हम जैसे बिजनेस हाउसेस, नीचे इतने सारे बिजनेस दिख रहे हैं, उनके लिए क्या है, एक क्या है ये इंक्लूड फंड्स नीडेड बाय। आप पढ़ रहे हो क्या? फंड्स नीडेड बाय किसके लिए? आप लोग क्या लोगे? ईएमआई में आईफोन लोगे, बाइक लोगे, कार लोगे, हाउस लोगे, ये आपके individual. Fridge, TV, washing machine, AC ले लेते हैं आजकल, राइट? दो लोग का बता दिया मैंने, किसका? इंडिविजुअल का, बिजनेस का। तीसरा सुनने में बहुत अजीब लगेगा, जब गवर्नमेंट को भी फंड लगता है तब भी यही फाइनेंस क्या करता है, उसको हेल्प करता है। यदि पैसे किसको जरूरत पड़ते हैं? गवर्नमेंट को। क्यों जरूरत पड़ते हैं? ये जो मेट्रो रेल आपकी जा रही है फ्री में बनी है क्या? नहीं, पैसे लगते हैं बहुत। और ये पैसा गवर्नमेंट के पास है क्या? नहीं है। वो किससे लेती है?
आरबीआई से मांगती है। आरबीआई बोलती है मेरे को इतने पैसे चाहिए, जहाँ से लाना हो लाओ, तुम्हारी दिक्कत। ऐसा नहीं, मतलब वो फिर क्या करती है, जो उसके पास रहता है वो देती है, फिर बोलती है, वो सजेशन देती, एक काम करते हैं अपन कुछ, अ, बॉन्ड्स वगैरह इश्यू कर देते हैं तो उससे पैसे आ जाएँगे। फिर बोलती है कि चलो वर्ल्ड बैंक से कुछ मांग लेते हैं, या किसी आईएमएफ या कि किसी अदर कंट्री से मांग लेते हैं, समझ में आ रहा है, उनको इंटरेस्ट पे कर देगी। ठीक है, क्यों चाहिए रहते हैं पैसे बताओ? क्योंकि जब कुछ कंस्ट्रक्शन होगा तो उनको क्या करना पड़ता है, पे करना पड़ता है। और इट डजेंट मीन कि डिजिटल में पे करना है तो हाँ दे दिया तुमको डिजिटल। अरे डिजिटल में लाने के लिए भी अल्टीमेटली बैकबोन क्या है, बेसिक क्या है, करेंसी है। ओके, कहीं ना कहीं है वो। So management of money, it includes funds needed by individual, business houses and the government for various purposes. Thus finance is categorized as, इसीलिए इंडिविजुअल लोगों को जो लगता है उसको बोलते हैं पर्सनल फाइनेंस, जो बिजनेस हाउसेस को लगता है उसको क्या बोलते हैं, कॉर्पोरेट फाइनेंस, एंड जो गवर्नमेंट को लगता है उसको बोलते हैं पब्लिक फाइनेंस। इन सभी शब्दों के साथ आज तक आप दुर्व्यवहार कर रहे थे, सुनते थे और उसकी इज्जत निकाल देते थे। हाँ फाइनेंस ना, फाइनेंस कुछ तो फाइनेंस है। बोलो एक बार फिर से जोर से बोलो, जय माता की नहीं बेटा, अपन को बोलना है इंडिविजुअल के लिए क्या होता है, पर्सनल फाइनेंस, बिजनेस हाउसेस के लिए कॉर्पोरेट फाइनेंस, और गवर्नमेंट के लिए पब्लिक फाइनेंस। क्योंकि गवर्नमेंट के लिए पब्लिक फाइनेंस का क्यों वर्ड यूज किया गया है बच्चों? क्योंकि गवर्नमेंट जो खर्चा कर रही है ना, खुद के लिए प्लेन, खुद के लिए शिप, खुद के लिए एसी, फ्रिज, वॉशिंग मशीन लेने के लिए नहीं कर रही है। किसके लिए कर रही है वो खर्चा? पब्लिक के लिए कर रही है, इसलिए इसको बोला गया है क्या, पब्लिक फाइनेंस। चलो मैं समझ रहा हूं कि आपका बेस मैं स्ट्रांग कर दूँगा ना तो आगे दौड़ने में हमको मदद मिल जाएगी। Okay, is this clear till here? कोई डाउट? चलो, the financial system of a country is responsible for, जब जब इस दुनिया में मोबाइल, अब जो आपके पास मोबाइल है ना, वो मोबाइल क्यों है, उसको ना गूगल करो क्या बोलते हैं, उसको मोबाइल नहीं बोलते हैं, उसको कोई तो यंत्र बोला जाता है, मालूम है आपको? हाँ, दूरध्वनि, दूरध्वनि यंत्र है ना। अब मैं उसका लॉजिक बोलता हूं, जैसे उसको टेलीफोन बोला करते थे ना, that is a right one, ठीक है। आगे समझते हैं, मोबाइल वर्ड किस चीज के लिए यूज किया जाता है। जब मोबाइल यूज करोगे ना, mobile means which can be move from one place to another. कोई भी चीज के अंदर मोबिलिटी मतलब क्या हो रहा है, मूवेबल हो, उसको बोलते हैं मोबाइल। अब ये मोबाइल क्यों मोबाइल फेमस हो गया? क्योंकि ये पहले था वायर से बंधे बंधे अपन को ऐसे करना पड़ता था, भागना पड़ता था। ये इधर आओ बात कर लो चिंटू की मम्मी, समझ में आ रहा है? तो वो फोन में बात करती थी। अभी क्या हो गया है, this can be move from one place to another, that why it's called as mobile. तो यहाँ बस क्या बोल रहा है, the financial system of the country is responsible for mobilization and allocation of funds. Mobilization मतलब मूवमेंट ऑफ फंड्स। कौन रिस्पॉन्सिबल है? उस देश की इकोनॉमी, उस देश की कंट्री का फाइनेंशियल सिस्टम। फाइनेंशियल सिस्टम कि कैसे कैसे मनी मूवमेंट होगा। अच्छा, आज की डेट में बताओ, आप बैंक बन जाओ तो किसान को तो कोई लोन देने को तैयार ही नहीं है। क्यों तैयार नहीं है बताओ? रिस्क है, बहुत ज्यादा रिस्क है, रिटर्न आने में बहुत ज्यादा रिस्क है। अरे रिटर्न तो छोड़ो, जो पैसा जो पे दिया है इंटरेस्ट वगैरह तो दूर की बात, जो पैसा दिया वही नहीं आएगा। सो, यदि गवर्नमेंट रूल एंड रेगुलेशन ना निकाले तो आगे चल के आप पढ़ने वाले हो। गवर्नमेंट ने बोला है आपको 15% एग्रीकल्चरल लोन तो देना ही पड़ेगा, आपको जो करना हो करो। समझ में आ रहा है? आपको इतना पार्ट एजुकेशन लोन देना पड़ेगा, इतना पार्ट आपको डेवलपमेंट के लिए देना पड़ेगा। लोन ही देना है, फ्री में नहीं देना है, लेकिन देना है। नहीं तो सब कोई किसको देने की कोशिश करेंगे? कोई जो प्रॉफिटेबल बिजनेस है, जो बड़े-बड़े बिजनेस हाउस है, बस उनको देने की कोशिश करेंगे, और बाकी सब क्या करेंगे? इसीलिए बोला जाता है, गवर्नमेंट बोलती है स्टार्टअप को लोन देना पड़ेगा आपको, इतने परसेंट स्टार्टअप को लोन देना है। तो अब बैंक क्या करती है, 100 गंदे स्टार्टअप में से एक अच्छा स्टार्टअप बोलती है कि एक तो परसेंट स्टडी कर लो कि जहां पास हमारा पैसा शायद तक ना डूबे। क्या बोला, समझ में आ रहा है क्या? वो गंदों में से अच्छा ढूंढने की कोशिश कर रहे हैं अभी। अभी आपको ध्यान हो, एक जनधन योजना निकाला गया था। अभी तो आप लोग तो इसी जनरेशन में सुने होंगे। जनधन योजना में क्या था, हर किसी गरीब इंसान का जिसका भी बैंक अकाउंट इस दुनिया में नहीं है, उसको अकाउंट ओपन करा के दो, उसको बैंकिंग चैनल से जोड़ो। इसलिए आने वाली जनरेशन, जो आप आज की जनरेशन देख रहे हो, ये कुछ 2012, 13, 14 की मेहनत है जो आज क्या बन पाई है, डिजिटल इकोनॉमी। अपन को ऐसा दिखता है क्या कर रहे थे, अकाउंट ओपन करवाना है। आज अकाउंट ओपन होने के कारण वो मोबाइल में भी वो चीज यूज कर रहा है, भले उसके पास पैसे कम है, भले वो पानीपुरी वाला है और शू पॉलिश वाला है, लेकिन उसके पास भी आपका पेटीएम का स्कैनर होगा, भारत पे का क्यूआर होगा। उससे क्या होगा, डिजिटल मनी में पैसे डायरेक्टली अकाउंट में आएंगे। नहीं तो आपने सुना है ना, आजकल तो ग-, गरीब भी जो भी बैगर हैं उनके पास भी स्कैनर दे दो 5 रुपए 10 रुपए। और वो जब कभी आपने सुना होगा, जब वो कभी एक्सपायर हो जाते हैं, किसी कारण से वो मर जाते हैं, तो वो बोलते हैं उसके यहाँ उसके खोली से 1 करोड़ रुपए निकला। सुना है आपने ऐसी कभी न्यूज? मतलब अब बताओ, यही 1 करोड़ रुपए क्या बैंक में होता तो?
कितने हो जाते? इंटरेस्ट आता, बिजनेस चैनल। अच्छा, इसके बारे में भी मैं यहाँ पास इंटरेस्ट बस किसी कुछ लोगों ने बोला तो मेरे को बहुत ज्यादा क्यूरियोसिटी होगी, मैंने बताया है आपको तब भी फिर से बता रहा हूँ। वन अपॉन आर, एक रुपए भी आप जब बैंक में डालते हो ना, वो कितने टाइम मल्टीप्लाई होता है समझना। मैं सौ रुपए का एग्जांपल लेता हूं अभी, कितने का ले रहा हूं? सौ रुपए का। आओ, आप गए, मॉम ने आपको दिया सौ रुपए, आप गए जाके H D F C bank में आपने डिपॉजिट कर दिया, कोई प्रमोशन नहीं है यहाँ पास, डिपॉजिट कर दिया। H D F C bank ने वो सौ रुपए के साथ क्या किया, उसको ना, ये क्या था, मिस्टर ए थे, H D F C bank ने मिस्टर बी को क्या दे दिया, लोन दे दिया। कितने का दे दिया, यही रूल है एक्चुअली, एटी का रूल है, एटी लगाता हूं, चलो <clears throat> ट्वेंटी परसेंट रिटेन करके। अब ये क्यों रोका जाता है वो भी आगे चल के आ जाएगा, तब आपको तुरंत समझ में आ जाएगा। मैं यहां पर क्या समझाना चाहता हूं, जब लोगों ने बोला ना इंटरेस्ट, इंटरेस्ट के लिए नहीं, अस्सी रुपए लोन दिया, बताओ ये मिस्टर बी क्या करेगा इस लोन से, ये घर लेना चाहता था, ये जाके इसने क्या कर लिया, हाउस बाय किया, इसने एटी रुपीज दिया, लेकिन ये हाउस बाय किया तो बिल्डर का अकाउंट कहां था, आई सी आई सी आई बैंक में था, builder account in ICICI bank. कहां पास चला गया ये अस्सी रुपए, फिर से आईसीआईसीआई बैंक के पास चला गया। फिर आईसीआईसीआई बैंक के पास जैसे पैसे आया वो बोले कि ये मैं अपने पास सिर्फ रखे रहूंगी तो क्या होगा, बढ़ेगा नहीं। तो उसने क्या किया, फिर से इसका क्या दे दिया, लोन दे दिया। किसको लोन दे दिया, एक को क्या चाहिए था, फ्रिज चाहिए थी, अस्सी रुपए का जगह इसने कितना दे दिया, मान लेते हैं ट्वेंटी ट्वेंटी परसेंट रिड्यूस करते हैं, मैं कैलकुलेट कर सकता हूं, बट यहाँ पर अपन मानते हैं क्या, सिक्सटी रुपीज का फिर से लोन दे दिया। ये कौन था, मिस्टर सी को लोन दिया। ऐसे लिखना है क्या, और डिटेल में करूं क्या, मिस्टर सी को लोन दे दिया, कितने का, सिक्सटी रुपीज का। मिस्टर सी ने उस लोन के साथ क्या किया, जाके बाय फ्रिज या कार लिख लेते हैं, ठीक है, अच्छा लगेगा आपको, छोटी चीज हो गई, कार खरीद ली। अब ये कार कौन सी कार थी, मारुति। मारुति कार का अकाउंट कहां था बताओ, एसबीआई में। एसबीआई के पास कितने आ गए, साठ रुपए आ गए। ये वही सौ रुपए चला आ रहा है। हार्डली पंद्रह दिन के अंदर एक ही पैसे को कितने बार यूज किया जाएगा, मल्टीपल टाइम्स।
इसकी टोपी उसके सर। अच्छा अब आप बताओ, अब आपकी ना आंखें खुलने वाली है। यदि इन केस, इन केस यही चीज कैश में होता, सब कुछ बैंक हटा के कैश में कर लो, क्या होता? आप सौ रुपए अपने पास रखे रहते, बैंक की जगह अपने पास रखे रहते, ये सौ रुपए विल सौ रुपए, दैट्स इट, खत्म खत्म। सोच के देखो ना, मिस्टर ए ने बैंक में डिपॉजिट ही नहीं किया होता तो बैंक लॉकर से सौ रुपए उठ के उसमें से अस्सी रुपए निकल के मिस्टर बी के पास जाता। ऐसा होता क्या कुछ? वो कहां रहता आपके लॉकर जेब में रहता बस। सोच के देखो एक बार, समझ में आ रही मेरी भावना और कल्पना आकांक्षा कामना भी समझ रहा है? वो सौ रुपए कभी भी मल्टीप्लाई और रीयूज नहीं हो पाते। अब बताओ ये लोन दिया होगा तो क्या एचडीएफसी बैंक ने कमाया होगा इंटरेस्ट? यस। आईसीआईसीआई को मिला, जब आईसीआईसीआई ने लोन दिया तो आईसीआईसीआई ने कमाया होगा वही पैसा। तो इसीलिए बोलते हैं जब मार्केट में पैसा निकालने की बात आती है तो इसलिए जल्दी इंडियन मार्केट डूबता क्यों नहीं मालूम है? ये फेस्टिवल से वो फेस्टिवल, वो फेस्टिवल से अगला फेस्टिवल, अगला फेस्टिवल से तीसरा फेस्टिवल, वो चलता रहता है। तो क्या होगा, अब देखो दिवाली आएगी, लोग के पास जितना भी रहे दिवाली अच्छे से मनाना है। अभी तक गणपति अच्छे से मनाना था, अभी नवरात्रि अच्छे से मनाएंगे, अभी दिवाली अच्छे से मनाएंगे, फिर न्यू क्रिसमस, अरे कैसे हम कुछ भी है, क्रिसमस तो क्रिसमस है, मनाएंगे, सेलिब्रेट तो करेंगे, फिर उसके बाद न्यू ईयर सेलिब्रेट करेंगे, फिर मकर संक्रांति भी सेलिब्रेट करेंगे, फिर अपन न्यू ईयर, फिर उसके बाद होली भी सेलिब्रेट कर लेंगे। मतलब क्या कर रहे हो ये बार बार? जब ये होता है तो मार्केट में अपने आप क्या होता है, आप पैसे खर्च करते हो। पैसे खर्च कर रहे हो मतलब जो आपके पास रखा है पैसा वो क्या निकालते हो मार्केट में। मार्केट में पैसा होना मतलब क्या होता है? मार्केट में पैसा बना रहे। बोलते हैं मार्केट में पैसे लाने के लिए गवर्नमेंट करती है काम। मार्केट में जब पैसे आते हैं तो देखो ये होता है। तो ये जिसने जिसने समझा, इसीलिए उन्होंने क्या ओपन करवा दिया, सबको एक लॉलीपॉप दिखाया गया। जब जिसको भी सेविंग अकाउंट से, जनधन योजना के अकाउंट से ओडी लेना होगा, ओवरड्राफ्ट, जबकि ओवरड्राफ्ट किसके अकाउंट में एप्लीकेबल होता है? सिर्फ करंट अकाउंट में। उन्होंने बोला भारत सरकार ने कि जिस जिसका जनधन योजना अकाउंट होगा वो पांच हजार रुपए एक्स्ट्रा विड्रॉ कर सकता है, और इस देश के अंदर एक भी नागरिक नहीं होगा जिसने भी उसमें से एक रुपए भी विड्रॉ एक्स्ट्रा किया होगा। क्यों? सबको डर है। क्रेडिट कार्ड का बिल क्यों टाइम से पे कर देते हो? डर नहीं, खौफ है, खौफ। जितने का बिल नहीं होगा उतने का कुछ दिन के अंदर इंटरेस्ट आ जाएगा। बोले क्या ऐसे कैसे हो गया हमारे साथ? समझ में आ रहा है? 23%, 30%, 28% is the rate of interest for व्हाट? क्रेडिट कार्ड के ऊपर यदि आपने कुछ परचेस किया है और गलती से आप भूल जाओ, क्या कैसे भूल जाओ? पैसे हैं और जिसने नहीं दिया तो, तो छोड़ दो, गलती से आप भूल गए, उसके ऊपर कितना इंटरेस्ट लग जाएगा? 28%। मतलब समझ रहे हो क्या हो रहा है? ये पूरा का पूरा बिजनेस है। आप एक डिफेक्ट करो, पैसे वो कमा लेंगे। अब देख लो, दूसरा सुनना। <clears throat> अब ये पैसा ये जिसको समझ में आ गया था उसने क्या किया, बोला ना सबके बैंक अकाउंट ओपन करवाओ, दो जो जो लॉलीपॉप देना है इनको, सबके बैंक अकाउंट ओपन हो गए। सबके पैसे कहाँ आ गए? जो 1 करोड़ रुपए गरीब का उसके घर के खोली और तकिया बिस्तर के नीचे पड़ा हुआ था, वो कहाँ आ गया? बैंक में। बैंक में आया तो किसके किसके पास आया? सबके पास आया। इसको बोलते हैं मार्केट में पैसे लाना, इसको बोलते हैं मार्केट से पैसे निकालना, जिसको बोलते हैं ना काला धन। अब काला धन क्या किया आपने? गाड़ के रख दिया। एसी दिख रही है, एसी के अंदर मालूम है आपको क्या क्या है मेरे यहाँ? खुफिया राज बताया मैंने आपको। एसी के अंदर मालूम है वो खोखा दिख रहा है, बस खोलो एसी सब लोग, बेटा चलती है वो। <clears throat> लॉजिक समझ, क्या एसी के अंदर मैंने प-, पैसे काला धन दबा के रख दिया, क्या ये मार्केट में आ रहा है? मार्केट में नहीं आएगा तो क्या होगा? ये जो दिख रहा है ना चेन, ये चेन चल रही है ना, ये बंद हो जाएगी। अभी 2000 की नोट बंद की, 2000 नोट बंद करने का तरीका क्या था बताओ, आप बताओ। जिस जिसके पास 2000 रुपए घर में वो गांधी जी को छुपा के रखा हुआ है, उसको कहां जाके आपको करना है? बैंक में डिपॉजिट करना है। जैसे वो बैंक में डिपॉजिट हुआ, बताओ वो पैसे कहां आ गए? मार्केट में आ गए। मेरा 1 लाख आया, ऐसे कितनों के आए होंगे? अब वो बैंक में है, बैंक उसके साथ क्या करेगा बताओ आप, क्या करेगा? वो उस नोट का एरोप्लेन बना के उड़ाने वाला है। फिर असली मजे हो गए बैंक के। आप समझ के सोच के देखो, असली जिंदगी जी रहा है ये बैंक इस बार। लॉजिक से सोच के देखो कितना पैसा बैंक, बैंक क्या देगा आपको, बोलेगा ए दो चार चिल्लर लेके जाना, 3% का इंटरेस्ट, 2% का इंटरेस्ट। और वो उसके साथ क्या करेगी, उसके साथ इतना उसका यूज करेगी, इतना यूज करेगी, निचोड़ लेगी वो 2000 की नोट का। कैसे? इसकी टोपी उसके सर, उसकी टोपी बनाती है, एरोप्लेन नहीं, फिर इसको पहनाती है। अब मान लो, अभी मान लो, अभी ना आपके सिस्टम में और एरर लाता हूं, देखो <clears throat> मिस्टर ए ने 100 रुपए कहां डिपॉजिट किया? बैंक में। उसने मिस्टर बी को लोन दिया, मिस्टर बी ने जाके घर खरीदा, जिससे घर खरीदा बिल्डर का अकाउंट भी कहां था? H D F C bank में था। खुद का पैसा खुद के पास आ गया। सोच के देखना, खुद का पैसा खुद के पास आ गया। इंटरेस्ट किससे लेगा? <clears throat> मिस्टर बी से लेगा, यहाँ से दस परसेंट लेगा और चार परसेंट दे देगा। सोचो पैसे गए क्या अभी भी कहीं? नहीं। किसके पास है? एच डी एफ सी बैंक के पास। एच डी एफ सी बैंक ने बोला अच्छा मिस्टर बिल्डर थैंक यू। फिर से उसने क्या किया, वही पैसे को उठा के मिस्टर सी को लोन दिया। मिस्टर सी ने क्या खरीदा? कार। और कार, मारुति कार का अकाउंट कहाँ था? एच डी एफ सी बैंक में ही था। फिर से किसके पास पैसे आ गए? अब समझ में आया दो हजार की नोट की टोपी कैसी बनाई गई, इसकी टोपी उसके साथ। अब बताओ फिर से वो मिस्टर सी से क्या लेगा? दस परसेंट का इंटरेस्ट। कितना इंटरेस्ट इसको मिल गया बताओ? अभी बीस परसेंट मिल गया। ऊपर ऊपर मोटा मोटा समझो कितना मिल गया, बीस परसेंट इंटरेस्ट मिल गया। दिया इसने कितना? चार परसेंट। अभी चालीस परसेंट चिरकुट मिस्टर ए ने जिसने बैंक में डिपॉजिट किया था, ये चालीस परसेंट नहीं है बेटा, चार परसेंट है मैक्सिमम। दिया कितना? चार परसेंट। और फिर इसकी टोपी किसको पहनाने वाला है फिर से? फिर तीसरे चौथे पांचवें। इसलिए इसका कंसेप्ट वन अपॉन आर होता है। ये आगे चल के समझेंगे कितने टाइम यूज हो जाता है, ट्वेंटी टाइम्स यूज हो जाता है। कितना टाइम यूज, यूज हो जाता है मिनिमम? ट्वेंटी टाइम्स। इसलिए बोलते हैं सबसे, मेरे पास बैंक वाले आते हैं, मैंने सबसे बढ़िया बिजनेस इस दुनिया का ना कौन सा है ना, बैंक। साला खुद का पैसा भी नहीं और मस्त कमाओ साहब। <clears throat> समझ में आ रही है बातें? कैसा लगा? देखो अभी मन की बत्ती खुली ना, पेट्रोल वेट्रोल कुछ नहीं है, किराना दुकान ये ना, ये, ये मालूम है क्या कर रहे हैं, ये मजदूरी कर रहे हैं बाकी सब। असली पैसा कौन कमा रहा है? बैंक। पैसा वो वाला सिस्टम आता है, बुरा मत मानना, सुनना ध्यान से। मुर्गी पाल लेंगे, मुर्गी से निकलेंगे अंडे, अंडे से और क्या आएंगी? ढेर सारी मुर्गियां, उन ढेर सारी मुर्गी से ढेर सारे अंडे, और ढेर सारे अंडे से ढेर सारी मुर्गियां। फिर मैं उन मुर्गियों को बेचूंगा और मैं उन अंडों को बेचूंगा। तुम्हारे पास थी कितनी मुर्गी? एक मुर्गी। एक मुर्गी से नहीं होता, मुर्गी के साथ क्या लगता है? मुर्गा भी लगता है। समझ में आ रहा है क्या? समझ में आ रहा है क्या? सो कंक्लूजन की बात क्या है, बैंकिंग चैनल में जो पैसा है, इसका पैसा उसके पास, उसका पैसा खुद के पास। इसलिए क्या है, खुद का पैसा कुछ भी नहीं। और जब देखो, अब देखो बैंक को, अच्छा बैंक को भी लोन लेने जाना पड़ता है जब, अब वो भी लोन ना आप सुनने के लिए लोन है। इसने मांगा मेरे से, बोला मेरे को सर एक लाख रुपए चाहिए, मैं आपको पंद्रह परसेंट इंटरेस्ट दूंगा।
पंद्रह परसेंट इंटरेस्ट दूंगा। मेरी क्रेडिबिलिटी अच्छी थी, मैं गया बैंक के पास, एचडीएफसी बैंक के पास, मैंने बोला एक काम करना, मेरे को पर्सनल लोन दो। बोलता दस परसेंट लगेंगे। मैंने बोला ठीक है चलेगा। मैं बैंक से मैं लोन लेके आया एक लाख रुपए का, मैं बैंक को कितना देने वाला हूं? दस परसेंट। मैंने पैसे उठाए और मैंने किसको दे दिए? मिस्टर ए को। मिस्टर ए मेरे को कितना दे रहा है? पंद्रह परसेंट। पांच परसेंट का क्या हो गया मेरे को? प्रॉफिट। यही तो जब बोलते हैं बैंक लोन ले रही है तो बैंक क्या करती है मालूम है? मैंने बैंक के पास गया, मैंने बोला पूरे देश भर में मैं अब क्लास और खुद का इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्डिंग कॉलेज टाइप का मैं बनाना चाहता हूं। वहीं पास गर्ल्स हॉस्टल, एक साइड बॉयज हॉस्टल, बीच में स्विमिंग पूल और टेरेस में मस्त अपन की क्लास रहेगी। हाँ सुन लिया, बेसमेंट में काल्पनिक है तो <laughs> पूरे देश भर में ऐसा होगा। अब बताओ, मैं पैसे लेने गया, बैंक बोलता है यार तुम तीन हजार करोड़ रुपए मांग रहे हो, अपनी इतनी वो नहीं है। क्या नहीं है? अपनी वो नहीं है, मैं नहीं बोल सकता, आप कुछ दिन रुकिए, मैं अरेंज करके आपको बात कर, बताता हूं। वो जाता है आरबीआई आरबीआई आरबीआई, आप कितने में दोगे लोन मेरे को? वो बोलता है मैं आपको दूंगा आठ परसेंट में, आठ परसेंट में। दूसरे बैंक के पास जाता है, ए तुम्हारे पास एक हजार करोड़ है, मैंने सुना था, तुम्हारे पास डेढ़ हजार करोड़ है, मेरे पास डेढ़ हजार करोड़ है, अपन एक काम करते हैं, ऐसे कुछ मिला के कुछ मैं बचा लूंगा, अपन सब मिल के देते हैं, कितना तू इंटरेस्ट लेगा? वो बोलता है मैं छह परसेंट, एक बोलता है सात परसेंट। यदि आरबीआई का कम होगा तो किससे ले लेगी बैंक? आरबीआई से लोन ले लेगी, और आपको क्या चिपका देगी? दस परसेंट में। अरे तीन हजार करोड़ रुपए में ना यदि पॉइंट जीरो फाइव का भी डिफरेंस आ गया ना रेट ऑफ इंटरेस्ट में, तो तीन हजार करोड़ का पॉइंट जीरो फाइव में उसकी बोलते हैं ना तेरा घर चल जाएगा वाला डायलॉग, ध्यान आ रहा है, तेरा घर जाएगा इसमें, वो वाला हो जाएगा। समझ में आ रहा है? यदि सोचो एक परसेंट का भी डिफरेंस आ गया, इसने आठ परसेंट से लिया और नौ परसेंट में सिर्फ आगे क्या कर दिया, तीन हजार रुपए, तीन हजार करोड़ रुपए मेरे को इशू कर दिया बैंक ने, कितना पैसा कमाएगी बैंक? क्या बैंक के पास पैसा था? नहीं। बैंक ने क्या किया? लोन लिया। अब क्या बैंक बोलेगी हे भगवान मेरे पास इतना लोन है, इतना कर्जा है, मैं तो बर्बाद हो गया? बोलेगा मेरा क्या जा रहा है, मैं यहां से वसूलूंगा और यहां दे दूंगा। समझ में आ रहा है? बैंक और ये बैंक जितने भी आएंगे ना, बैंक की टर्म्स एंड कंडीशन पढ़ना, हमेशा बैंक विन विन सिचुएशन में रहता है। बोलेगा हारेगा कौन? कस्टमर। हम हमेशा क्या रहेंगे? विन विन सिचुएशन में। आ रही बात समझ में? अच्छा, अब यहां पास ही मैं बता देता हूं, कुछ लोग को रहता होगा सर जब इतना कमा रही है तो पूरा का पूरा सौ रुपए क्यों नहीं लोन दे देती, बीस रुपए अपने पास क्यों रख लेती है? अपने पास या आरबीआई या रिजर्व या इसको बोलते हैं रिजर्व। अब आगे चल के आएगा R R, R R R, C L R, S L R, statutory liquidity ratio, तब आप पढ़ोगे।
गलती से कुछ क्या हो गए, कस्टमर आ गए, बोले मेरा पैसा मेरे को वापस दो अभी के अभी। बैंक बोलेगी क्या, वो तो आप, मैंने पैसा क्या किए, दे दिए। किसको दे दिए, किसको दे दिए मेरे पैसे? बोलते मैंने तो लोन में दे दिए। कोई तो आया था, एक बिल्डर आया था, बोला मेरे को बिल्डिंग बना। मैंने कहा बिल्डर तेरे को पता है बिल्डर का कितना बुरा हाल चल रहा है, ये जब देखो ये बिल्डिंग, ये प्रोजेक्ट फेल, वो प्रोजेक्ट फेल, मेरा पैसा मेरे को अब भी चाहिए। वो रोने लगा वहां, वो फैन खींच के नीचे उतार लिया। हम्म, वो उसके मैनेजर की गोदी में बैठ के थप्पड़ थप्पड़ खेल रहा है, मेरे को मेरा पैसा अभी चाहिए। कहां से लाके देगा पैसा, कहां से लाके देगा पैसा? क्या घर से, घर में खेती लगी है, बीवी इतने जूते मारेगी इससे अच्छा थप्पड़ खा ले वो। सो वो पैसे कहां से लाके देगा? इसलिए क्या करता है ये, ऐसे सौ सौ रुपए डिपॉजिट करने वाले कितने लोग हैं, बहुत सारे। तो ये बीस बीस रुपए सबके क्या कर लेता है, जोड़ लेता है। वो बोलता है कितना चाहिए तेरे को, बोल, ये ले तेरा सौ रुपए, मुंह नहीं दिखाने का अगली बार, भाग यहां से। सो इस तरह रिजर्व। अब क्या सब लोग सौ रुपए अपने एक ही दिन मांगने आ जाएंगे? नहीं, हाँ बराबर है। तो किसी एक ने मांगा, उठा के दे देता है। लोगों को लगता है यार कितनी अच्छी बैंक है, जब पैसे डिपॉजिट करो डिपॉजिट हो जाते हैं, इंटरेस्ट भी मिलता है, जब चाहो निकालना निकाल लो, पैसे भी मिल जाते हैं, प्रॉब्लम भी नहीं होती है, बराबर है। अब समझ में आया ये बीस रुपए का क्या सिस्टम है, समझ में आ गया? अब और जितनी जैसे जैसे आगे बढ़ेगा वैसे वैसे उसका रिस्क बढ़ता है। तो हर किसी का बीस रुपए वो क्या करता है, ट्वेंटी परसेंट रिजर्व करता है। जैसे बिल्डर का, बिल्डर से जो पैसे अस्सी रुपए आए थे, तो क्या अस्सी रुपए पूरे उसने लोन दे दिए? नहीं, फिर से साठ रुपए बिल्डर मांगने आ गया तो उसको भी तो देने पड़ेंगे। तो जितने ज्यादा लोग उतना रिजर्व। अच्छा, एक बैंक बर्बाद कब हो जाती है? यस बैंक और इसी तरह आईसीआईसीआई बैंक के साथ भी हुआ था, जब सब एक साथ आके बोलेंगे मेरा पैसा अब भी के अब भी दो, तो बैंक क्या बोलेगी, मैंने क्या अब तुमसे पैसे ले जाके एरोप्लेन बनाने के लिए रखे थे, वो तो मैंने क्या कर दिए लोन। लोग बोलते हैं हम ये नहीं जानते, हमको क्या चाहिए, मेरा पैसा अब भी के अब भी चाहिए। इसीलिए जो लेटेस्ट चीज है <clears throat> उसके बाद बताता हूं। जब, अ, यस बैंक का हुआ था तो उन्होंने क्या लगा दिया था बताओ, लिमिटेशन लगा दिया था विड्रॉवल में, आप इससे ज्यादा विड्रॉ नहीं कर सकते। सब लोग एक ही दिन विड्रॉ करने लगेंगे, बैंक तो बर्बाद हो जाएगी। Do you all agree? इसलिए उन्होंने क्या लगाया था, लिमिटेशन लगाया था। एक इसी के ऊपर मैं एक और कहानी आपको छोड़ देता हूं, तब आपको बेटर और अंडरस्टैंडिंग आएगी। एक कभी जमाना था, जब आईसीआईसीआई बैंक हुआ करता था एक one of the most private and luxury bank. Luxury bank क्यों? उस टाइम फैंसी एसी मस्त काउंटर, आने के बाद पानी और कोल्ड ड्रिंक, सिर्फ वही बस पूछा करता था। और उसकी ओनर कौन थी? एक वुमेन थी, तो एक आपके लिए भी मोटिवेशन, चंदा कोचर। मतलब इनका जो फेमस मैगजीन वगैरह होती है ना, वहां तक नाम आया, क्योंकि इतनी बड़ी बैंकिंग चैनल एक फीमेल लेडी ने इतना बड़ा स्टेब्लिश किया था। सो इसलिए इनका नाम क्या हुआ, पूरे बहुत बड़ी बड़ी मैगजीन्स में <clears throat> सब जगह रहता था। क्या नाम है? हाँ, जो भी आपके फोर्ब्स एंड ऑल सब जगह था। क्या नाम है उनका? चंदा कोचर। अब क्या हुआ कि आपने एक आईएसआई करके एक वैन देखा होगा जिसमें कैश भर के ले जाते हैं और एटीएम में डालते हैं। उस वक्त एटीएम का कंसेप्ट एकदम नया नया था <clears throat> और तीन साल का कॉन्ट्रैक्ट था कि जो वैन प्रोवाइड करते हैं ना, वो तो एक थर्ड पार्टी होती है कि वो कैश मूवमेंट करती है कि सब एटीएम में जाके डिपॉजिट करेंगे। सो, बहुत पुरानी बात है, सन 2000 एंड उसके पहले की, उस टाइम की बातें हैं। तब मैं भी बहुत छोटा था, नन्ना मुन्ना राही देश का सिपाही। तब उस वक्त क्या हुआ, जो तीन साल का कॉन्ट्रैक्ट था खत्म हो गया और उस वक्त दूसरे ऐसे कोई सर्विस प्रोवाइडर खास नहीं थे, क्योंकि उस टाइम एटीएम का कंसेप्ट ही क्या था, ज्यादा नया नया था। और उस टाइम कंसेप्ट कैसा था, आईसीआईसीआई बैंक का एटीएम है तो आप जाके सिर्फ आईसीआईसीआई का आपका अकाउंट है तो आप उसी से आईसीआईसीआई का पैसा विड्रॉ कर सकते हो। इतना लिमिटेशन था और इतने ही ट्रांजेक्शन कर सकते हो, इतना ये इतना वो। अब लोगों ने क्या किया, वो कॉन्ट्रैक्ट आईसीआईसीआई बैंक का क्या हो गया, खत्म। तो जो वैन लेके पैसे घूमती है, जिसमें आप देखे होगे बहुत ही जाली वगैरह लगे रहते हैं, मशीन गन वाला रहता है, पेटी रहती है, कॉन्ट्रैक्ट खत्म हो गया। अब लोगों ने कुछ एटीएम से पैसे निकाले तो धीरे धीरे कुछ दिन के अंदर क्या हो गया, खत्म हो गया। वो एक एटीएम से दूसरे एटीएम में गया आईसीआईसीआई बैंक के, बाकी एटीएम में पैसे थे लेकिन उसमें चार्ज लगते हैं। इस एटीएम में पैसे निकालने गए, ये आईसीआईसीआई बैंक से दूसरे, सदाशिव पेठ से नवी पेठ, नवी पेठ से कर्वे रोड, कर्वे रोड से सिंहगढ़ रोड, सब जगह क्या था, पैसे खत्म। लोगों ने हवा हवा हो ही जाएगी। आईसीआईसीआई दिवालिया हो गया, उसके पास पैसे नहीं है। लोगों में भगदड़ मच गई। बैंकिंग चैनल उस टाइम नया नया था, बोले ये सब एसी फैन और पानी में खर्च कर देगी औरत।
सब भागने लगे कहाँ? आईसीआईसीआई बैंक के पास। मेरा पैसा मेरे को अब भी चाहिए। तो चंदा कोचर बोले मैंने थोड़ी ना जेब में रखा हुआ है आपको पैसा देने के लिए, मैंने भी क्या किया है, इन्वेस्ट किया है उससे, इसीलिए तो चार परसेंट पांच परसेंट आपको दे पाती हो, एफडी के ऊपर इतना इंटरेस्ट दे पाती हो। नहीं हम कुछ नहीं जानते, हमको कुछ नहीं चाहिए, हमको अभी हमारा पैसा चाहिए। सब लोग ने मांगने लगे। आईसीआईसीआई बैंक के पास जितने पैसे थे दूसरों से लेके सब दे के खत्म हो गए, तब भी लोगों के पैसे मांगने बंद हो ही नहीं रहे। ऐसे में क्या होगा, एक बैंकिंग सिस्टम क्या हो जाएगा, बैंकिंग चैनल, बैंकिंग वो बैंक क्या हो जाएगा, आधी रात को डूब जाएगा। आप क्या एग्री करते हो ये बात को? सब लोग पैसे मांगने लगेंगे तो यही होने लगा किसके साथ, आईसीआईसीआई बैंक के साथ। अब बताओ क्या हुआ होगा। <clears throat> मैं पावर बताना चाहता हूं, पावर किसका पावर? आरबीआई। आरबीआई और फाइनेंस मिनिस्टर सामने आते हैं, बोलते हैं सुनो देशवासियों, आईसीआईसीआई बैंक के साथ ऐसा कुछ भी नहीं हुआ है, आपको चिंता करने की जरूरत नहीं है, आपके पैसे पूरे के पूरे क्या हैं, सुरक्षित हैं, आप अपने अपने घर में जाइए, आईसीआईसीआई बैंक के कर्मचारियों को मारा पीटा ना जाए और वहां का फैन भी ना निकाला जाए, क्योंकि लोगों ने तोड़फोड़ कर दी। अरे जानते तो पहले जमाने के, हाँ समझ में तो आता नहीं था। अभी भी येस बैंक हुआ तो बोले हाँ ले जाएंगे, आज की दुनिया में कुछ कर ही नहीं पाते। तब जाके जब स्टेटमेंट दिया गया, सब न्यूज चैनल में आया, तब जाके जनता क्या हुई, शांत हुई। नहीं तो जो आज आप इतना बड़ा आईसीआईसीआई बैंक दे, देखते हो वो क्या हो जाता, एंड। मैं किसकी पावर बता रहा था आपको? आरबीआई और फाइनेंस मिनिस्टर। बात समझ में आई क्या? अभी बैंकिंग चैनल और बैंकिंग सिस्टम इन सब कहानियों से काफी बेटर अंडरस्टैंडिंग में है आपके पास, चीजें समझ में आ रही हैं। सर आज का तो रामायण हमको बहुत पसंद आया, कितना अच्छा चल रहा था, कितनी अच्छी अच्छी चीजें बताई। कैसा महसूस कर रहे हो? है दुनिया कहाँ है दुनिया? डी कंपनी में। क्या बोल रहे हो बेटा? ऐसे शब्द यहाँ मत यूज किया करो, मेरा लाइव चलता है, रिकॉर्डेड रहता है, कोई सुन लेगा, अभी कुछ गड़बड़ हो जाएगा। क्यों? चलो चले आगे कि आज की कहानी तुम्हारे लिए मतलब बोलोगे अब सर अरे कहानी सुन ली, पढ़ाई तो कर लो अभी, अब पढ़ाई करो। अब मैं चीजें और बताता हूं आपको, सुनना। ये हो गया आपका क्या, personal finance, corporate finance and public finance. तो फाइनेंशियल सिस्टम क्या है, mobilization and allocation of fund के लिए है। इट हेल्प्स इन, पढ़ो इसके, it helps in creation of wealth which is a vital role in the economic development of the country. तो फाइनेंस समझ में आ रहा है, वही मोदी जी ने किया, वही फाइनेंस मिनिस्टर लोगों ने किया, आरबीआई ने किया। सो वेल्थ क्रिएशन में हेल्प की इन्होंने। The financial system in India comprises of financial institution, बहुत ध्यान से, <clears throat> Money market भी एक छोटा सा पार्ट है किसी एक बड़े टर्म का। दुनिया, मैंने बोला ना, दुनिया ही अलग है। तो ये किसी चीज की एक हेडिंग है। अब जैसे आप एट नाइन टेंथ में money market, money market is a market where buying and selling of currency has been take place. इतना भी लिख के क्या हो जाता है, खत्म हो जाता है। लेकिन मैं क्या बोल रहा हूं, Money Market के ऊपर भी चीजें हैं और नीचे भी चीजें हैं। <clears throat> Money Market किसका पार्ट है वो देखेंगे, रहने दो सस्पेंस। सो जो फाइनेंशियल सिस्टम है देश का, किसी भी देश का, कंप्राइजेस ऑफ मतलब किस किस चीज से फाइनेंशियल सिस्टम बना हुआ है किसी भी देश का, financial institutions, financial market, financial instrument and financial services. ये चार चीजों से मिलके बना है इंडियन फाइनेंशियल सिस्टम। बहुत इंपॉर्टेंट है। किन चार चीजों से बना हुआ है? सबसे पहले मेरी आंखों में आंखें डाल के बताओ क्या क्या बना है, किस चीज चीजों से बना है इंडियन फाइनेंशियल सिस्टम। पहला फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन, क्या होते हैं हम देखेंगे। Financial institution, financial market, financial instrument and financial services, ये चार चीजें बनाए क्या फाइनेंशियल, इंडियन फाइनेंशियल सिस्टम। उसके अंदर जो फाइनेंशियल मार्केट है वो सिर्फ हम पढ़ रहे हैं, उस फाइनेंशियल मार्केट के अंदर आता है आपका money market and capital market. तो आपके सिलेबस में सिर्फ क्या यूज किया गया है, इंडियन फाइनेंशियल सिस्टम। जब आप सीए या कुछ और आगे पढ़ाई करोगे या यूपीएससी एमपीएससी करोगे तब आप पूरा पढ़ोगे, उसके ऊपर पूरी की पूरी बुक है इंडियन फाइनेंशियल सिस्टम। वो इंडियन फाइनेंशियल सिस्टम के अंदर आपको ये सब चीजें सब मिलेंगी। उसमें से अब बताओ इंडियन फाइनेंशियल सिस्टम में हम क्या पढ़ने वाले हैं, फाइनेंशियल मार्केट। लेकिन अब इतना, इतनी सारी इंटरेस्ट की बातें बता दी आपको, तो ये भी तो बता दो सर फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन क्या होते हैं, फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट क्या होते हैं और फाइनेंशियल सर्विसेज। फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन होती है company dealing with the financial transaction like loan, deposit, investment, उसको बोलते हैं फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन। कौन होती है, ध्यान से सुनना, क्योंकि एक बार पढ़ोगे दोबारा, क्योंकि आपके सिलेबस में तो है नहीं, हाँ इंपॉर्टेंट नहीं है अब आपके लिए। Company dealing with the financial transaction, financial transaction से जो कंपनी डील करती है like bank, okay, loan, deposit, investment. Financial market क्या होते हैं, लाइक स्टॉक मार्केट, इसको बोलते हैं फाइनेंशियल मार्केट, जहां पर बाइंग एंड सेलिंग होती है। फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट क्या, क्या कौन, कौन से होते हैं, ये वो सारे इंस्ट्रूमेंट होते हैं जो फाइनेंशियल मार्केट के अंदर ट्रेड होते हैं और उसको ऑर्गेनाइज कौन करता है, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन।
क्या बोला मैंने? कुछ फाइनेंशियल एसेट्स हैं, जैसे अब फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट किसको बोलते हैं? एसेट्स। अब वो एसेट्स कौन कौन सी है? देखो फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट क्या है? Bonds, equity share, derivatives, government securities, इन सबको क्या बोलते हैं अपन? Financial instrument. ये फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट कहाँ बेचे और खरीदे जाते हैं? फाइनेंशियल मार्केट के अंदर। अब फाइनेंशियल मार्केट को ये कौन ऑर्गेनाइज करता है? फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस। क्या मेरी कहानी आप तक पहुँची रहेगी, याद रहेगी? अच्छा, तो सर ये फाइनेंशियल सर्विसेज क्या है? जो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन <clears throat> ये जो मैनेज कर रही है फाइनेंशियल मार्केट को, और उस मार्केट के अंदर जो ये फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट खरीदे बेचे जा रहे हैं, उसके साथ कुछ एक्स्ट्रा फाइनेंशियल सर्विसेज भी देती है। कौन? Financial institution. किस टाइप की सर्विसेज? आपके मैरिज प्लानिंग की? नहीं बेटा, आपके फाइनेंशियल प्लानिंग की आपको सजेशन देती है, आपको इन्वेस्टमेंट प्लानिंग करके देती है। देखो वेल्थ मैनेजमेंट के बारे में देती है, बैंकिंग हेल्प देती है, इंश्योरेंस के बारे में बताती है, एडवाइजरी सर्विस करती है, इन्वेस्टमेंट एंड लेंडिंग के बारे में बताती है। ये सारी सर्विसेज कौन दे रहा है आपको? <clears throat> Financial institution in addition to this. अब समझ में आया क्या इंडियन फाइनेंशियल सिस्टम कैसा है? कैसा है बताओ अभी। उसके अंदर कौन कौन है अभी ध्यान रहेगा। फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन वो क्या कर रही है? फाइनेंशियल मार्केट को क्या कर रही है? मैनेज कर रही है। उस फाइनेंशियल मार्केट के अंदर कुछ ना कुछ तो बेचा और खरीदा जाएगा। जैसे फिश मार्केट के अंदर अलग-अलग टाइप की फिश होती है, वेजिटेबल मार्केट के अंदर अलग-अलग टाइप के वेजिटेबल्स होते हैं, वैसे ही Money Market के अंदर या कि फाइनेंशियल मार्केट के अंदर अलग-अलग टाइप के क्या होते हैं, प्रोडक्ट्स होते हैं, जिसको बोलते हैं हम क्या, इंस्ट्रूमेंट। वो इंस्ट्रूमेंट को उस मार्केट के अंदर खरीदा और बेचा जाता है। और उसके साथ जब आप सब वेजिटेबल मार्केट जाते हो, मिर्ची, कोथंबीर, है ना, जो एक्स्ट्रा मिलते हैं ना, उसको बोलते हैं क्या, फाइनेंशियल सर्विसेज। और कोई कोई वहाँ पास <clears throat> और जो ज्ञानी मिल जाते हैं, ये मेथी भाजी है ना, आ थोड़ा ना आड़ा लहसुन से ना तड़का मारून केला ना, मस्त मस्त लागणार तुम्हाला। इसका मतलब क्या हो रहा है, करेला में नमक लगा के नींबू थोड़ा डाल के रखना, ये क्या है, फाइनेंशियल सर्विसेज है। <laughs> समझ में आ रहा है क्या? जो एक्स्ट्रा ज्ञान मिल रहा है आपको वो फाइनेंशियल सर्विसेज है। समझ में आ गया पूरा चेन? तो कल से अब फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट, सर टोमेटो, पोटैटो, ये मत बोलने लगना। यहाँ पर इंस्ट्रूमेंट कौन से हैं? बॉन्ड्स, डेरिवेटिव्स, इक्विटी शेयर्स, ये सबको बोलते हैं क्या? इंस्ट्रूमेंट। जो क्या होते हैं? ट्रेड होते हैं, बेचे और खरीदे जाते हैं। कहाँ? फाइनेंशियल मार्केट में। और वो फाइनेंशियल मार्केट कौन मैनेज करता है? फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन। उसके साथ एडिशनल जो सर्विसेज प्रोवाइड करता है उसको बोलते हैं फाइनेंशियल सर्विसेज। मैं सिर्फ एक ही पार्ट बस यहाँ कवर कर रहा हूँ बस। तो then the meaning of financial market क्या है, अब पढ़ना जितनी मैंने, और मैं आपको बता रहा हूं अपने जिसने जिसने ये पहला लेक्चर देखा होगा उसको पूरे चैप्टर में एक परसेंट का भी ऐसे सर ये क्या होता है, ये क्यों होता है, कोई नहीं पूछेगा। और जिसने ये लेक्चर नहीं देखा है वो बोलेगा अनदेखा अनजाना सा पगला दीवाना सा, क्यों? कुछ भी झपने वाला नहीं है। अभी आपके अंदर कॉन्फिडेंस है, आपको समझ रहा है ये क्यों इंस्ट्रूमेंट पढ़ रहा है, क्या है, कौन है, आरबीआई कौन है, मैं कौन हूं, आप कौन हो, सब पता है। अभी पढ़ो, अभी जो पढ़ने वाले हो सब कुछ आपको आता है, पढ़ो अभी क्या बोल रहा है। Financial market refers to a market where the sale and purchase of financial assets such as bonds, stock, derivatives, government securities, foreign currency, etc. is taken place. Financial market operates through bank, non-banking financial institution, broker, mutual fund, discount houses, etc. Financial market include two distinct market, money market and capital market. समझ में आ रहा है क्या? तो हम यहीं तक पढ़ेंगे। समझो अभी क्या क्या बोल दिया, लेकिन ये जितने टर्म हैं वो सब पूरे चैप्टर, बहुत बड़ा चैप्टर है बच्चों, वो पूरे चैप्टर का समरी। यहां पर आपको आगे चल के broker, mutual fund, discount houses, banking financial institution सब पढ़ाएगा जाएगा। समझ में आ रहा है? ये कुछ लोग हैं जो कि ये फाइनेंशियल मार्केट ऑपरेट करते हैं। कौन कौन? ब्रोकर, डिस्काउंट हाउसेस, समझ में आ रहा है क्या? और उसके अंदर कौन सी चीजें बेची खरीदी जाती हैं? Bond, stock, derivatives, government securities and foreign currency, इस टाइप के प्रोडक्ट्स को क्या किया जाता है? बेचा और खरीदा जाता है। समझ में आ रही है मेरी बातें? आया मजा? <clears throat> जब हमने इतना टाइम दिया है इस चैप्टर को, सो हमारा आगे का चैप्टर थोड़ी स्पीड से चलना चाहिए। आपके मैंने हर टाइप के फंडामेंटल चीजों को क्लियर किया है, ठीक है। कुछ भी डाउट है अब मैं आपको शिक्षा दे रहा हूं, वैसे होगा नहीं, कुछ कुछ टर्म्स रहेंगे। सर अब ये डेरिवेटिव्स क्या होते हैं, बॉन्ड्स क्या होते हैं, जेम्स बॉन्ड्स क्या होते हैं, <clears throat> ठीक है। इसके लिए थोड़ा थोड़ा गूगल भी करना चालू कर देना। इंटरेस्ट आया होगा तो खुद पे खुद कर लोगे बिना बताए, और नहीं आया होगा तो सर आज की जो स्टोरी थी रामायण ना महाभारत बहुत बढ़िया थी, पढ़ के छोड़ देने का, ठीक है। सो, आज के लिए इतना ही मेरे तरफ से। So that's it for today from my end. See you all in the next lecture. Take care, bye bye.